गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि बिल्कुल अच्छे होंगे, बिंदास होंगे। chennai super kings CSK, Mahendra Singh Dhoni की टीम। जब भी हम इस टीम के बारे में चर्चा करते हैं, एक बात तो कहनी पड़ेगी कि आईपीएल की सबसे कंसिस्टेंसी के साथ में परफॉर्मेंस करने वाली ये साइड रही है। इनफैक्ट मैं कहूंगा कि मुंबई इंडियंस से भी बेहतर तरीके से इन्होंने कंसिस्टेंसी के साथ में परफॉर्मेंस किया है। मुंबई इंडियंस की टीम ने भी पांच बार ट्रॉफी जीती है। इसके अलावा देखें तो चेन्नई ने भी पांच बार ट्रॉफी जीती है। लेकिन जब बात आती है ना कि कंसिस्टेंसी के साथ में किस टीम ने पहले सीजन से लेकर के आखिरी सीजन 2024 तक प्रदर्शन करके दिखाया है, तो उसमें उस परफॉर्मेंस में चेन्नई का नाम मेरे नजर में मैं आपकी मुंबई इंडियंस से भी ऊपर है, क्योंकि मुंबई इंडियंस की टीम की रफ्तार रोहित शर्मा के हाथों में आई। 2013 से रोहित शर्मा ने अपने दम पर मुंबई की टीम को चैंपियन बनाया। हार्दिक पांड्या थे, कृणाल पांड्या थे, बहुत तगड़ी टीम बनाई रोहित शर्मा ने और 2020 में आकर के उन्होंने पांचवी दफा चैंपियन बना दिया। मतलब कि एक तरफा राज चल रहा था उस समय मुंबई इंडियंस का। उसी बीच में एक बार चेन्नई की टीम चैंपियन बनी, एक बार हैदराबाद की टीम चैंपियन बनी, लेकिन वो 6-7 साल जो था वो मुंबई के आसपास बाकी कोई टीमें नजर नहीं आई। लेकिन चेन्नई की बात करें तो पहले सीजन से लेकर के आखिरी सीजन तक चेन्नई की टीम ने हमेशा कंसिस्टेंसी के साथ में प्रदर्शन किया है। और अब आईपीएल रिटेंशन की लिस्ट भी आ चुकी है चेन्नई की, लेकिन छह ऐसे खिलाड़ी जिनको लेकर के चेन्नई की टीम काफी सीरियस है इस ऑक्शन में। हालांकि चेन्नई के पास में बहुत ज्यादा पैसे हैं नहीं, मैं आपको बता देता हूं कि पांच प्लेयर्स को इन्होंने रिटेन किया है। 55 करोड़ रुपए चेन्नई के पास में है इस समय, और इन 55 करोड़ रुपए में चेन्नई की टीम को बहुत सोच समझ करके इन्वेस्ट करना है, अपनी पूरी टीम भी बनानी है। पांच प्लेयर जो इन्होंने रिटेन किया है उनके नाम मैं आपको बता देता हूं। इनके नाम हैं आपके महेंद्र सिंह धोनी, ruturaj gaikwad, इसके अलावा रविंद्र जाडेजा, मतीशा पाथिराना और shivam dube. ये पांच ऐसे प्लेयर हैं जिनको कि चेन्नई की टीम ने रिटेन किया है। लेकिन बाकी कौन-कौन से खिलाड़ी चेन्नई के लिए खेलते हुए नजर आएंगे, किन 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 खिलाड़ियों पर चेन्नई की जो टीम है वो इन्वेस्ट करते हुए नजर आएगी, मैं आपको बताता हूं। और उसमें सबसे पहले जो नाम है वो नाम आता है केएल राहुल का। केएल राहुल एक ऐसे प्लेयर हैं जिनको लेकर के चेन्नई की टीम काफी ज्यादा सीरियस है और चेन्नई की टीम किसी भी हाल में केएल राहुल को अपने साइड यानी कि अपने स्क्वाड में लाना चाह रही है। किसी भी हाल में चाहती है कि केएल राहुल जो है वो चेन्नई की तरफ से खेलें, ruturaj gaikwad के साथ में ओपन करें। ये पहला नाम है। मैं आपको छह खिलाड़ियों का नाम बताऊंगा जो लिस्ट आई है चेन्नई की टीम के लिए, एक तरीके से विश लिस्ट जिसे कहें तो गलत नहीं होगा। और आप तमाम दोस्तों से यह भी रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर Subscribe कर दीजिएगा, इस वीडियो को आखिरी तक देखिएगा और किस शहर से आप इस वीडियो को देख रहे हैं ये भी आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि भाई केएल राहुल को लेकर के चेन्नई की टीम बहुत ज्यादा सीरियस है। कमाल लाजवाब राहुल का प्रदर्शन आईपीएल में हमेशा से अच्छा रहा है और चेन्नई की फ्रेंचाइजी महेंद्र सिंह धोनी से लेकर के फ्लेमिंग सभी ये चाहते हैं कि अगर केएल राहुल ठीक ठाक रकम पर चेन्नई में आ गए तो फिर ruturaj gaikwad के साथ में केएल राहुल से ओपन कराई जाए, ये उनका विचार है। डेविन कॉनवे को उन्होंने खोया है, कंसिस्टेंसी से उन्होंने भी रन बनाया, लेकिन अब वो केएल राहुल की तरफ जाना चाहते हैं। तो पहला जो नाम आता है चेन्नई के लिस्ट में, जो वो चाह रहे हैं कि किसी भी हाल में ये खिलाड़ी हमारे फ्रेंचाइजी से खेले, उसमें सबसे पहला नाम आता है केएल राहुल का। बहुत बड़ा नाम और बहुत तगड़ा काम कर चुके कर सकते हैं ये KL Rahul chennai super kings के लिए। और बहुत शांत फ्रेंचाइजी है, मतलब ये चुपचाप ट्रॉफी जीतने वाली फ्रेंचाइजी है, बहुत ज्यादा आप शोर शराबा नहीं देखेंगे इस फ्रेंचाइजी में, और ये आकर के अपना काम कर जाते हैं। और केएल राहुल एक ऐसे प्लेयर हैं जो कि शांति से क्रिकेट खेलना पसंद करते हैं, बहुत ज्यादा हो हल्ला नहीं है। तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर वो चाहते हैं और अगर आरसीबी ने उनको जाने दिया तो चेन्नई की टीम उनको लेने के लिए तैयार है, लेकिन आरसीबी भी केएल राहुल को लेकर के बहुत ज्यादा सीरियस नजर आ रही है। दूसरे नाम जिनके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है, ऋषभ पंत। महेंद्र सिंह धोनी के काफी क्लोज हैं ऋषभ पंत, बिल्कुल छोटे भाई की तरह हैं। महेंद्र सिंह धोनी और ऋषभ पंत के बीच में एकदम पर्सनल रिलेशन है, लेकिन ऑब्वियस सी बात है कि ऑक्शन में रिलेशन काम नहीं आते हैं, क्योंकि अगर ऋषभ पंत चाहें कि वो चेन्नई से खेलें, लेकिन इसके बावजूद भी वो नहीं खेल सकते हैं, because अगर पंजाब ने चेन्नई से ज्यादा बोली लगा दी या कितनी भी बोली मान लीजिए किसी भी फ्रेंचाइजी ने लगाई, और अगर दिल्ली कैपिटल्स ने आरटीएम के जरिए फिर से अगर ऋषभ पंत को अपने पास में बुला लिया तो ऋषभ पंत भी इसमें कुछ कर नहीं सकते हैं। लेकिन ऋषभ पंत को लेकर के चेन्नई की टीम काफी सीरियस नजर आ रही है। वो चाहते हैं कि ऋषभ पंत एक ऐसे विकेट कीपर बल्लेबाज हैं जो कि महेंद्र सिंह धोनी के बाद लगातार क्रिकेट खेल सकते हैं, चेन्नई के लिए 10-15 साल सर्विस दे सकते हैं। और महेंद्र सिंह धोनी को रिटेन किया गया है सिर्फ महेंद्र सिंह धोनी के लेगेसी को लेकर के, एक ऐसा नाम महेंद्र सिंह धोनी। दूसरी बात है कि अभी भी महेंद्र सिंह धोनी फिट हैं, अभी भी खेलेंगे तो वो 100% देंगे महेंद्र सिंह धोनी, और उनका 100% अभी भी कई प्लेयर्स से बेहतर है। लेकिन वो चाहते हैं कि कुछ ऐसे प्लेयर्स उनके स्क्वाड में हों जो कि नियमित तौर पर आपके हर मैच खेलें, और उसमें ऋषभ पंत का नाम सबसे पहले आता है विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर, ms dhoni के रिप्लेसमेंट के तौर पर। ms dhoni स्क्वाड में होंगे, ms dhoni हर मैच खेलेंगे, इसकी कोई गारंटी नहीं है। और अगर ऋषभ पंत इनकी टीम में आ जाते हैं, अगर मान लीजिए पैसा इन्वेस्ट कर देती है चेन्नई की टीम अपने बाकी प्लेयर्स को देखते हुए, हिसाब किताब देखते हुए, क्योंकि 55 करोड़ इनके पास में है, तो बहुत ज्यादा इनके पास में रकम नहीं है, क्योंकि पंजाब इनसे डबल लेकर के बैठा हुआ है। 80-90 करोड़ के आसपास आपके आरसीबी के पास में है, तो उनके पास में भी अच्छी खासी रकम है। लेकिन ऋषभ पंत को ये खरीदना चाहते हैं, पूरी तरीके से ये लगे हुए हैं ऋषभ पंत को खरीदने के लिए, इसमें कोई शक नहीं है। तीसरे नाम जो सामने आ रहे हैं चेन्नई के लिस्ट में वो हैं jos buttler, जिनको कि राजस्थान रॉयल्स की टीम ने जाने दिया। राजस्थान रॉयल्स के पास में मेरे ख्याल से अब कोई आरटीएम बचा भी नहीं है, उन्होंने छह प्लेयर को रिटेन किया हुआ है। तो Ross Taylor, sorry I am Jos Buttler जो हैं वो एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो कि धूम धड़ाका मचाते हैं शुरुआती ओवर्स में, और किसी भी हाल में चेन्नई की टीम ये कोशिश करेगी कि अगर केएल राहुल बहुत हाई प्राइस पर जाते हैं, जो कि बजट चेन्नई के पास में अभी है नहीं, तो फिर वो जरूर jos buttler के बारे में सोचेंगे। और एक और नाम है जिनके बारे में वो सोच रहे हैं, वो है आपके जो यहाँ दिल्ली कैपिटल्स के सलामी बल्लेबाज थे जेम्स फ्रेजर। वो बहुत जबरदस्त तरीके से बैटिंग करते हैं, तो फ्रेजर के बारे में भी वो सीरियस हैं। लेकिन पहला उनका टारगेट jos buttler भी है। jos buttler अगर चेन्नई की टीम में आ जाते हैं तो फिर उनका काम बनते हुए नजर आएगा। यजुवेंद्र chahal भी रिलीज कर दिए गए हैं और यजुवेंद्र chahal को चेन्नई की टीम लेकर के आ सकती है। महेश तीक्षणा को उन्होंने रिलीज किया है, लेकिन यजुवेंद्र chahal को ये लेकर के आ सकते हैं because Chepauk stadium में गेंद जो है वो स्पिन करती है, बहुत ज्यादा हाई स्कोरिंग मैचेस आपको देखने को मिलेगा नहीं। और यजुवेंद्र chahal आईपीएल के हाईएस्ट विकेट टेकर है और इनके बजट में भी आ जाएंगे, स्मार्ट मूव रहेगा चेन्नई के लिए। और इनके बारे में भी चर्चा चल रही है कि यजुवेंद्र chahal को चेन्नई की टीम पिक करना चाहती है। एक नाम जो आप लोगों को शायद सरप्राइज करेगा अय्यर का, लेकिन ये श्रेयस अय्यर नहीं है, ये वेंकटेश अय्यर है। वेंकटेश अय्यर के साथ भी चेन्नई की टीम जाना चाहती है। चेन्नई फ्रेंचाइजी वेंकटेश अय्यर को अपने स्क्वाड में लाना चाहती है। वेंकटेश अय्यर को लेकर के बहुत सारे न्यूज चैनल अभी शांत हैं, लेकिन मैं आपको लिख करके दे रहा हूं कि एक ऐसा खिलाड़ी जिनकी रकम बहुत ज्यादा जाने वाली है इस आईपीएल में। तगड़े बैट्समैन हैं, मैच जिताओ बल्लेबाज हैं, आईपीएल चैंपियन बनी केकेआर की टीम, उसके सबसे कंसिस्टेंसी के साथ में रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं, बड़े मैच में बड़ा रन करते हैं वेंकटेश अय्यर, और चेन्नई की टीम इनको अपने स्क्वाड में शामिल करना चाहती है। वेंकटेश अय्यर और shivam dube मध्य क्रम में क्या मजबूती दे सकते हैं चेन्नई को, इसीलिए चेन्नई की टीम वेंकटेश अय्यर को अपने स्क्वाड में लाने की कोशिश कर रही है। और बैकअप प्लान के तौर पर इनके पास में ऋषभ पंत अगर नहीं आते, क्योंकि बहुत हाई प्राइस पर जाएंगे, बैकअप प्लान के तौर पर इन्होंने ishan kishan को भी रखा हुआ है। अगर ऋषभ पंत नहीं आते हैं तो फिर ऋषभ पंत की तरह ही काम करने वाले एक विकेट कीपर बल्लेबाज ishan kishan को लेकर के ये चाह रहे हैं कि फिर ये आ जाएं। यानी कि ये पहले भी मैंने आप लोगों को वीडियो में बताया था कि अगर ऋषभ नहीं तो ईशान, इन दोनों में से किसी एक को चेन्नई की फ्रेंचाइजी जरूर खरीदने की कोशिश करेगी। और ये भी एक ऐसे प्लेयर हैं जिनके बारे में चेन्नई की टीम सोच रही है, यानी कि KL Rahul, Rishabh Pant, Jos Buttler, Yuzvendra Chahal, Venkatesh Iyer और ishan kishan. हालांकि ये सब के सब तो नहीं लैंड कर पाएंगे, लेकिन इनमें से कुछ ऐसे प्लेयर हैं जिनको कि चेन्नई की टीम 100% इस ऑक्शन में लेते हुए नजर आएगी। और ये सबसे पहले आपको SPORTS TALK बता रहा है। चैनल को भी Subscribe कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और लगातार बने रहिए SPORTS TALK के साथ में।